रामपुर से मिलक क्षेत्र में शक की वजह से पति के हाथों अमानवीय यातना का शिकार हुई महिला की हालत में अब सुधार हो रहा है। पीड़ित महिला को जिला अस्पताल से छुट्टी मिल गई है।
गए बेचारे। उनको क्या
छुट्टी मिलने के बाद वो सीधे अपने माता-पिता के घर किर्मचा गांव पहुंची, लेकिन अपने पति के प्रति उसका गुस्सा अब भी बरकरार है। उसके साथ अमानवीय व्यवहार करने वाले पति को वो किसी भी हाल में माफ नहीं करना चाहती। पीड़िता का कहना है कि वो उसे सख्त से सख्त सजा दिलवाना चाहती हैं। महिला का कहना है उसके पति को उम्र कैद के साथ सामाजिक बहिष्कार किया जाए, साथ ही गांव में उसका हुक्का पानी भी बंद कर दिया जाए, जिससे वो गांव में कहीं पर भी उठने बैठने के लायक न रहे।
वो उसको हुक्का पानी बंद और उसको सज़ा दी जाए अच्छी तरीका से। उसने मेरे साथ ऐसा किया क्यों? आज तक किसी काम में नहीं हुआ है। उसने इतनी बदतमीजी करी है मेरे साथ में नहीं कि बहुत ज़्यादा। उसको सज़ा दी जाए बहुत अच्छी तरीका से। वो उसने मेरे को भी बोलन न दिया है, ना उठने ना बैठने, किसी के धोरे भी न दिया है। तो उसको भी ऐसा ही किया जाए, न वो उठन के लायक रहे ना बैठन के लायक रहे।
आपने कहा कि हुक्का पानी बंद होना चाहिए, मतलब किस तरीके से हुक्का पानी बंद होना चाहिए?
हाँ, वो किसी से बोल नहीं पाए।
जैसे?
गांव बस्ती की दृष्टि से न बैठे ना उठे किसी के धोरे।
सजा किस तरीके की होनी चाहिए उसको?
बोलो बोलो।
सजा
हम्म।
सजा उसको जन्म कैद,
उम्र बोलते हैं।
जन्म कैद करी जाए उसको। जब उसने मेरे मारने के प्लान करे हैं पूरे, तो उसको भी सज़ा दी जाए।
महिला ने बताया कि पति दो साल से ऐसी हरकत कर रहा है। मैंने काफी बर्दाश्त किया, इसके हाथ पैर भी जोड़े, वो मुझे ताले में बंद करके रखता था। पीड़िता का कहना है कि अगर उसे मुझ पर शक है तो वो उसे सामने लेकर आए।
कि तेरी बहन या तेरे भाई, तुम्हें पता ना है जी कैसी चल रही है कैसी ना चल रही है।
अब मैं अपने पति को कभी माफ नहीं करूंगी। हाथ पैर जोड़कर थक गई हूँ।
दो चार को दिखा तू गाँव में।
इसके चक्कर में मेरी एक बच्ची भी खत्म हो गई। मैं इसको सजा दिलाकर रहूंगी और मुझे इंसाफ चाहिए।
एक बार नहीं अंकल, बहुत बार हो गया इसको देखते देखते, तब मैं इस टाइम आई हूँ।
पिछले दो साल से।
दो साल हो गए मेरे को देखते देखते, दोबारा दोबारा कर दिया इसने मेरे साथ में ये ऐसा। अब तक तो मैंने बहुत बर्दाश्त करी, बहुत तेरे हाथ पैर जोड़े, पर माना नहीं।
तो क्या पहले भी इस तरीके की हरकत कर चुका है?
हाँ, दोबारा दोबारा हो रही है अंकल जी साहब जी मेरे साथ में दोबारा। हरियाणा भी मैं एप्लीकेशन दे के आई पर नहीं माना, नहीं सुधरा जी। वहाँ भी यही हरकत रही, ताले में बंद करके रखो मेरे को, पर ना सुधरो जी।
पहले कभी अधिकारी से शिकायत की किसी से?
हाँ हरियाणा में एप्लीकेशन दी। पर ना सुधरो भी नन्ना बहुत समझा के गए बेचारे वे भी। मुँह का कहना है किसी का जो थोड़ी ना हाथ पैर काट के ना दे देगा कोई।
तो आपका पति क्या पागल है क्या?
पागल नहीं है वो जानबूझकर पागल हुआ है।
तो आपके साथ इस तरह का क्यों बर्ताव करता था?
वो आरोप लगा लगा के करता है अंकल।
हम्म, कैसे आरोप लगा?
हम हम तो ये कहते हैं अगर तुझे शक है तो तू उसको सामने लेकर आ हमारे।
हम्म,
हमारे घर किन सके अपने घर किन सके तेरी बहन या तेरी हमारी तुम्हें पता ना है जी कैसी चल रही है कैसी ना चल रही है। दो चार को दिखा तू गांव में भी दिखा ऐसी बात ना है। तू उसको लेकर आ सामने ना। तू लेके नहीं आ रहा हो तो वो ऊपर से ऊपर हमारे संग में ऐसे कांड क्यों कर रहा हो? क्यों बिगाड़ू तूने बिना धोखा दूनी?
तुम उसे माफ़ करोगे या नहीं?
ना एक परसेंट भी नहीं करूंगी मेरे को कतई माफ़ नहीं की। ये बहुत हाथ पैर जोड़े हैं अंकल जी बहुत थक गई मैं छक गई। बहुत ज़्यादा। अब नहीं करूँगी मैं।
अब क्या जा, अब सज़ा दिला के रहोगे?
हाँ बहुत बर्दाश्त करी मैंने। इसी चक्कर में मेरी बच्ची खराब एक ख़त्म हो गई।
शा,
पहले भी हाँ।
वो कितने?
शादी को कितने साल हुए हैं तुम्हारे?
अब की जून में दो साल ही हो जाएंगे सात तारीख को।
शादी के बाद से परेशान करता है?
गौरतलब है कि रामपुर जिले में एक पति ने अपनी पत्नी के साथ वहीशीपन की सारी हदें पार कर दी हैं। दरअसल उसे अपनी पत्नी के चरित्र पर शक था। पति ने शक के चलते पहले तो अपनी पत्नी को जमकर पीटा, फिर उसके हाथ पांव बांधकर और मुंह में कपड़ा ठूंसकर उसके प्राइवेट पार्ट को तांबे के तार से सील कर दिया। घायल अवस्था में महिला को अस्पताल में भर्ती कराया गया था।
कर दी ताले में बंद कर राखो मेरे पर ना सुधरो।
अब पीड़ित महिला की स्थिति में सुधार हो रहा है और उसे अस्पताल से छुट्टी मिल गई है, लेकिन अब पीड़ित महिला वहशी पति को कठोर से कठोर सजा दिलाना चाहती है। Punjab Kesari टीवी के लिए रामपुर से रविशंकर की रिपोर्ट।